हिंद दोस्तों, अभी देखने वाले हैं इंटरमीडिएट सेंटअप एग्जामिनेशन 2022 इंग्लिश का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। इसका आंसर की अभी हम लोग देखने वाले हैं और आप लोग इसको पूरा से छाप दीजिएगा एग्जाम में, ठीक है। और सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो इंग्लिश का हो जाता है सब्जेक्टिव, इसका भी आंसर मैं एक एक करके दे दिया हूँ, तो उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग सब्जेक्टिव भी बना दीजिएगा और ऑब्जेक्टिव भी, ठीक है। तो चलिए ऑब्जेक्टिव का आंसर अभी हम देख लेते हैं। देख लीजिए, आपको 100 ऑब्जेक्टिव रहेगा जिसमें से आप लोगों को 85 ऑब्जेक्टिव बनाना होता है। तो 50 का आंसर अभी हम लोग देख लेते हैं और 50 मार्क्स का सब्जेक्टिव होता है, तो सब्जेक्टिव आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है, और बना दीजिएगा। देख लीजिए, हाँ, यहाँ से ऑब्जेक्टिव देख लीजिए, एक नंबर आ गया है, दो नंबर इस टाइप से आ गया है, चार देख लीजिएगा। अब देखते हैं इसका डायरेक्ट आंसर, ठीक है। देख लीजिए आंसर यहाँ पर लिखा गया है, आप लोग लिखते जाइए। सबसे पहले क्या कीजिएगा कि क्वेश्चन में टिक कर लीजिएगा ए बी सी डी करके, उसके बाद आराम से रंग दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर आंसर बोलते हैं। एक का सी हो जाएगा, दो का ए, तीन का भी ए, चार का बी, पाँच का ए, छः का बी, सात का बी, आठ का सी, नौ का डी, दस का भी सी हो जाएगा। आप लोग बस टिक लगाते जाइए। ग्यारह का ए, बारह का डी, तेरह का डी, चौदह का ए, पंद्रह का बी, सोलह का बी, सत्रह का सी, अठारह का डी, उन्नीस का बी, बीस का डी, इक्कीस का ए, बाईस का डी, तेईस का ए, चौबीस का सी, पच्चीस का सी, छब्बीस का ए, सत्ताईस का डी, अट्ठाईस का ए, उनतीस का बी, तीस का भी डी ही हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं, इकतीस का ए, बत्तीस का बी, तैंतीस का ए, चौंतीस का बी, पैंतीस का डी, छत्तीस का ए, सैंतीस का भी ए, अड़तीस का डी, उनचालीस का बी, चालीस का ए, इकतालीस का बी, बयालीस का ए, तैंतालीस का सी, चौवालीस का बी, पैंतालीस का ए, छियालीस का सी, सैंतालीस का ए, अड़तालीस का डी, उनचास का ए, पचास का सी हो जाएगा। तो चलिए आप लोग लिख लिए होंगे। अब आप लोग सब्जेक्टिव बच गया। सब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव में आप लोगों को हम पहले ही बता दिए कि लिंक दिया गया है, आप लोग देख लीजिएगा, सब्जेक्टिव भी बना दीजिएगा।